बीमार की इलाज नहीं करना है, बीमारी की इलाज करनी है।
तो अभी तो कोरोना का समय चल रहा है ना, कोरोना के पेशेंट आ रहे हैं, तो ज़्यादा फोकस तो उस पर होना है ना।
हाँ, तो कोरोना किस लेवल पे है, कितना क्रिटिकल है, कितना वो नॉर्मल है, वो उसकी ट्रीटमेंट उसी अंदाज से होनी चाहिए ताकि आदमी बच करके यहाँ से जा सके। हॉस्पिटल हॉस्पिटल में लोग आते हैं जीवन बचाने के लिए, यहाँ जीवन देने के लिए यहाँ आते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा, आए और बेचारे चले गए, वहाँ पानी डाला है।
तो टॉयलेट
हाँ, उस टॉयलेट को मैंने खुद से साफ़ किया है।
सफाई कर्मी नहीं आते हैं?
सफाई कर्मी सिर्फ सामने नजर आते हैं, ऊपर तक नहीं जाते हैं या जगह जगह पे नहीं पहुँच पाते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ जंक्शन। जननायक कर्पूरी ठाकुर चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल मधेपुरा बिहार। मधेपुरा में जो जननायक कर्पूरी ठाकुर मेडिकल कॉलेज बनाया गया है, इस वक्त हम यहाँ पे हैं। हम समय आपको बताते हैं, सात बज चुके हैं, शाम के सात बज चुके हैं और यहाँ हम पहुँचे हैं। बीते कुछ दिनों से ये कहा जा रहा है कि मेडिकल कॉलेज में इलाज ठीक से नहीं हो पा रहा है, इसीलिए आज हम यहाँ पहुँचे हैं। यहाँ के लोगों से बात करेंगे, जो पेशेंट है, जो बाहर से आए हैं, हम उनसे भी बात करेंगे कि क्या कुछ हो रहा है, क्या कुछ चल रहा है। तो आइए, एक चाय की दुकान है, खाना भी बन रहा है, इनसे ही पहले बात करेंगे कि <laughs> तो यहाँ दुकान है तो सब कुछ को देखते होंगे क्या कुछ चल रहा है। हाँ भैया, क्या नाम हुआ आपका?
अरविंद मुखिया।
क्या क्या बनाया है खाना?
तड़का बनाए सर।
किसके लिए, मतलब पेशेंट वगैरह के लिए?
पेशेंट के लिए और आम आदमी के लिए।
अच्छा अच्छा।
तड़का है, सब्जी है, अंडा है, बॉयल करके देते हैं, आमलेट देते हैं, यही सब देते हैं, अचार है, सब कुछ है, मिला करके खाना पचास रुपया प्लेट देते हैं।
हम्म हम्म पचास रुपया प्लेट? रोटी चावल दोनों?
जी सर, दोनों।
रोटी क्या वो देते हैं पचास रुपया में?
पाँच रो पाँच रोटी, सब्जी, तड़का, सलाद, अचार, चटनी, अंडा गरम पानी, हल्दी गरम पानी, ये सब दूध हल्दी दे करके वो भेजवाते हैं,
हम्म हम्म अच्छा अच्छा। आप यहाँ से पेशेंट आते हैं वो ले जाते हैं?
ले जाते हैं।
तो गर्म पानी का कितना पैसा लेते हैं, काढ़ा का कितना पैसा लेते हैं?
न काढ़ा के लेते हैं, न गर्म पानी के लेते हैं, ना दूध गर्म करके पैसा लेते हैं, सिर्फ खाने के पैसा लेते हैं।
मतलब सिर्फ खाने का पैसा लेते हैं और सब कुछ का पैसा नहीं लेते हैं।
हाँ जी, नहीं और कुछ नहीं।
ये तो बहुत अच्छा लगा हमसे कि आप ये सब तो कम से कम कर रहे हैं। और हम अब भी अपनी तरफ से आपसे कहेंगे कि जो भी लोग आ रहे हैं, जो परेशान हैं, उसको कम से कम मदद कीजिए, सेवा हम्म, हम्म,
उसको सेवा करते करते जा रहे हैं, मदद कर रहे हैं, उसको पैसा लेट भी सेट भी देते हैं, वो भी हम रुक जाते हैं। पहले बोलता है जाओ पेशेंट को बचाओ।
चलिए हम्म, हम्म, आप बोलते हैं।
हाँ, ऐसे हम भेजते रहता है। गर्म पानी मांगता है, जो चीज़ मांगता है उसको दे करके पहले जाओ पेशेंट के बचाओ, उसके बाद यह हमारे पास।
चलिए चलिए, बहुत अच्छी पहल है, बहुत अच्छा कर रहा है। और भी यहाँ पे चचा बैठे हुए हैं, इनसे पहले बात करेंगे कि क्या है। आ, क्या नाम हुआ आपका, नाम बताइए।
मेरा नाम मोहम्मद लुत्फुर रहमान है।
कहाँ से आए हैं सर?
मैं अररिया ज़िला के फारबिसगंज प्रखंड के अमौना पंचायत से आया हूँ।
हम्म, मेडिकल कॉलेज आए हैं, पेशेंट वगैरह हैं, कोरोना है या फिर दूसरी बीमारी?
मेरे भाई बीमार हैं, फारबिसगंज, हाँ पॉजिटिव है।
अच्छा, पॉजिटिव है।
फारबिसगंज अंचल स्तरीय जो हॉस्पिटल है वहाँ लेकर के ग्यारह तारीख को पहुँचे। वो उन्होंने कहा कि सीटी स्कैन कराना होगा, उसे अररिया ले गए, वहाँ सीटी स्कैन करा करके ला करके फारबिसगंज में जब ट्रीटमेंट कराने वाला है तो सुबह में पदाधिकारी ने बताया कि इसकी व्यवस्था यहाँ नहीं है, आपको मधेपुरा रेफर कर रहे हैं अगले मेडिकल कॉलेज।
Madhepura मेडिकल कॉलेज। तो यहाँ जो आप पहुँचे तो क्या यहाँ कैसा इलाज वगैरह हो रहा है?
ये कर्पूरी जननायक कर्पूरी मेडिकल कॉलेज एवं महाविद्यालय मधेपुरा जो है, ये एक कोविड बड़ा सेंटर बनाया गया है सीमांचल का तकरीबन। लेकिन यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो डायग्नोस्ट यहाँ नहीं हो पा रही है। सिर्फ एक परफॉर्मा जो केंद्र के द्वारा कोविड के दिशा निर्देश के मुताबिक इलाज करने का दिया गया है, उसी के मुताबिक चलाया जा रहा है। न यहाँ पे पैथोलॉजी का न उसका डायग्नोस्ट किया जाता है, न पैथोलॉजी के ज़रिए से उनका रिपोर्ट लिया जाता है कि इनको बीमारी क्या है क्या। बीमार के इलाज नहीं करना है, बीमारी के इलाज करनी है।
तो अभी तो कोरोना का समय चल रहा है ना, कोरोना के पेशेंट आ रहे हैं, तो ज़्यादा फोकस तो उस पर होना है ना।
हाँ, तो कोरोना किस लेवल पे है, कितना क्रिटिकल है, कितना वो नॉर्मल है, वो उसकी ट्रीटमेंट उसी अंदाज से होनी चाहिए ताकि आदमी बच करके यहाँ से आ सके। हॉस्पिटल हॉस्पिटल में लोग आते हैं जीवन बचाने के लिए, यहाँ जीवन देने के लिए यहाँ आते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा, आए और बेचारे चले गए और यहाँ से लाशें गई उनकी, बेशुमार लाशें जा रही हैं मेडिकल कॉलेज से।
मेडिकल कॉलेज से।
मैं आईसीयू में था, फोर्थ फ्लोर में, थर्ड ब्लॉक में, वहाँ पे डीएम साहब भी तशरीफ़ लाए थे मधेपुरा के, परसों दो दिन पहले।
मधेपुरा।
जिस टाइम में आए उसी टाइम में सर सफाई पूरी हुई। अभी भी आप जाएं ऊपर में, पानी की व्यवस्था सही नहीं हो पाएगी आपको। टॉयलेट में जाइए वैसी बदबू आती है। मैंने अपने हाथ से कई को साफ़ किया है, वहाँ पानी डाला है।
टॉयलेट।
हाँ, उस टॉयलेट को मैंने खुद से साफ़ किया है।
सफाई कर्मी नहीं आते हैं?
सफाई कर्मी सिर्फ सामने नजर आते हैं, ऊपर तक नहीं जाते हैं या जगह जगह पर नहीं पहुँच पाते हैं। ये व्यवस्था है। तो ये सब चीज़ें व्यवस्था से अलग संबंधित है, लेकिन जो हमारा फोकस है वो अभी कोविड है। कोविड का आज डेढ़ साल हो चुका है हमारे देश में आया हुआ, इसका इसकी इला का जांच पड़ताल सब कुछ हो चुका है, तो फिर इलाज क्यों नहीं सही तौर पर?
तो इलाज तो हो रहा है ना। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar और बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे तो लगातार जो भी बड़ा मेडिकल कॉलेज है दिशा निर्देश दे रहे हैं, बेहतर तरीके से इस पे काम भी हो रहा है।
देख लीजिए, मुख्यमंत्री साहब डॉक्टर नहीं न है, स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर नहीं है, अधिकार अधिकारी हैं, लेकिन उनको ये मालूम नहीं है कि पेट झड़ने वाले को क्या दिया जाएगा, बुखार होने वाले को क्या दिया जाए, वो डॉक्टर करेंगे।
मंत्री हैं वो।
डॉक्टर के जो टीम होनी चाहिए वो first class, second class, third class होना चाहिए। यहाँ थर्ड क्लास के जरिए से इलाज कराया जाता है मेडिकल कॉलेज में।
Madhepura मेडिकल कॉलेज में।
फर्स्ट क्लास के डॉक्टर मुझे नज़र नहीं आए,
आप ये बात कैसे कह सकते हैं कि नहीं?
इसलिए मैं कह सकता हूँ कि मैं भाई के पास जाता हूँ, वहाँ से जब पूछता हूँ कि मेरे भाई का इलाज की स्थिति क्या है, ये किस पीरियड में पहुँचे हैं और कितना इसमें समय लगेगा, ये डॉक्टर बता सकते हैं, डॉक्टर को मालूम रहता है।
उनको सिम्टम पता रहता है, चेहरा देख करके डॉक्टर बताते हैं कि इनका ये है और ये इतना हो सकता है। अब रही बात की जांच रिपोर्ट आने दीजिए, ये जांच रिपोर्ट की व्यवस्था भी यहाँ नहीं है। मैं इमरजेंसी में गया, मुझे लिख करके दिए एक डॉक्टर साहब को, मैंने कहा कि कम से कम इसका ब्लड जांच करा लिया जाए, डब्ल्यू बी सी क्या है, आर बी सी क्या है, और क्या कहते हैं प्लेटलेट इसकी क्या है। तो वो बेचारे ने एक तीन दिन के बाद एक डॉक्टर हमारे मिले जो डिसेबल थे, थोड़ा सा मैं नाम नहीं बताऊंगा, उसका नाम जानता भी नहीं था, तो वो लठी वो हैंड स्टिक के सहारे चल रहे थे। उन्होंने कहा कि ठीक है आपको मैं लिख के देता हूँ, अच्छा करा लीजिए, ये अच्छी चीज़ है। वो जब करा के दिया, मैं इमरजेंसी में गया तो संडे को बंद है। ये मेडिकल कॉलेज है, कोविड के महामारी है, तो संडे को क्यों बंद रहेगा? संडे को पेशेंट यहाँ रहेगा और डिपार्टमेंट बंद रहेगा तो क्या स्थिति होगी? मैं वहाँ गया, पूछा मैडम से कि मैडम कल ही से मैं पुर्जा लेकर के सैंपल लेकर घूम रहा हूँ और आपका कहा नहीं संडे को तो बंद आता है, लोग संडे को भी काम करेगा कैसे? हम कहे नहीं, संडे को आपको नहीं काम करना है, दूसरे को डिप्यूट कर देना है ताकि संडे को भी काम चलता रहे। मैं बहुत सारे हॉस्पिटल गया हूँ, अपनी मदर को लेकर के बेंगलोर निमांस हॉस्पिटल गया था, तो वहाँ पर जो पेशेंट की बीमारी समझ में नहीं आती है उनकी काउंसलिंग की जाती है। बड़े बड़े उच्च अधिकारी पहुँचते हैं, बैठते हैं, उस पर राय लेते हैं, ज़िंदगी बचाने के लिए लोग हॉस्पिटल आते हैं, न कि ज़िंदगी गंवाने के लिए। मेरे पास मेरे सामने में एक पेशेंट थे बेचारे, सिक्टी के रहने वाले थे, कोविड के थे।
कोविड कोविड के थे।
अब कोविड थे, उनको इस्नोफेलिया के तरह से लग रहा था, तो वो बेचारे तड़प तड़प करके दो तीन मरतबा गया, डॉक्टर ने कह दिया कि उनका जो कुछ भी इलाज था कर दिया गया है, अब ऊपर वाले से मनाइए।
डॉक्टर ऐसा कह रहे हैं।
डॉक्टर कह रहे हैं, ये साइंटिफिक दौर में वो ईश्वर का याद दिला रहे हैं, भगवान ऊपर वाले सबको देते हैं, सबके लिए है, लेकिन डॉक्टर एक दूसरा परमात्मा होता है धरती के ऊपर में, जो भगवान भी कहा जाता है उनको, इसीलिए कि बहुत सारे डॉक्टरों को उसका उपाधि मिल चुका है।
हम्म। दूसरा भगवान भी कहा जाता है।
तो उनके पास जाने के बाद उन्होंने ऐसा कहा, मेरा पर रहा नहीं गया, मैंने उन्हें कुछ दान भी दिया कि लीजिए ये कुछ पैसे, मैं खुद मरीज लेकर के आया हूँ, लेकिन उनको इसलिए दिया कि बेचारा बाईस साल का जवान लड़का था, उनकी बीवी थी, आखिर में एक्सपायर करके वो कर लगा, शादीशुदा लड़की थी, तड़प तड़प करती थी, माँ थी, उसका भाई था, वो चली गई। तो हमारा कहने का मतलब ये है कि हॉस्पिटल खोला अच्छा है, कोविड सेंटर बनाया गया है, कोई मामूली जगह नहीं है ये, कर्पूरी मेडिकल साइंस महाविद्यालय है, इसके ऊपर में उच्च अधिकारी को पहुंचना चाहिए। अगर वह से फेस टू फेस पेशेंट से पहुंचने में दिक्कत करते हैं, उनको जो है स्क्रीन के ज़रिए से, जिसे आजकल बहुत सारे मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री जी खुद से बैठ करके वह वीडियो कॉल कॉन्फ्रेंस करते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसी तरीके से पेशेंट के ज़रिए से भी डॉक्टर को भी फेस टू फेस बात करनी चाहिए और उनका डॉक्यूमेंट शीशे के अंदर से ही सही, ठीक है, प्रोटेक्टिव होनी चाहिए, सुरक्षात्मक दृष्टिकोण उसको अपनानी चाहिए, लेकिन कुछ तो हमदर्दी होनी चाहिए। पहले के डॉक्टर होते थे ऐसे आपके हाथ छू लिए, समझिए फिफ्टी परसेंट उनका इलाज हो चुका, अब फिफ्टी परसेंट दवाई करेंगे।
तो अभी आपके जो पेशेंट है उसकी क्या स्थिति है?
आज तक मैंने बड़े डॉक्टर को उनके पास आते हुए नहीं देखा। जब जाता हूँ बोलते हैं कि डॉक्टर साहब आएंगे नौ बजे, आप उनसे मिल लीजिएगा। नौ बज जाता है, दस बजा, कल मैं दस ग्यारह आए, साढ़े ग्यारह बजे उन तक मिलने के लिए बैठा रहा भूखे प्यासे, लेकिन डॉक्टर नहीं आए। जब ग्यारह बजे पहुँचे तो डॉक्टर साहब तो चले गए, आप नहीं मिले। तो भाई कब आए, कैसे गए, कम से कम गार्जियन को बुलाना चाहिए कि इस पेशेंट का गार्जियन कौन है, कहाँ है, उनको संतुष्टि दिलाना चाहिए कि आपके पेशेंट की स्थिति ये है।
मतलब आपके कहने का मतलब है कि जननायक कर्पूरी ठाकुर मेडिकल कॉलेज में जो आप इलाज कराने के लिए आए हैं, जो कोविड के पेशेंट हैं, वो मतलब आप यहाँ के काम काज से संतुष्ट नहीं हैं?
हम यहाँ के कार्यशैली से संतुष्ट नहीं हैं, इसलिए कि सबसे फोर्थ ग्रेड के लोगों को लगा करके उनसे डायग्नोस्ट किया जाता है।
अच्छा, क्या नाम बोले आप अपना?
मोहम्मद लुत्फुर रहमान अररिया से मैं हूँ और B N M U Madhepura से मैं रिसर्च स्कॉलर रहा हूँ और मैं यहाँ तकरीबन 92 से आना जाना है। नाइन्टी वन, टू थाउजेंड वन में मैं ग्रेजुएशन किया और पी एच डी भी यहीं से किया हूँ। मैं आपके इस रिपोर्टर को जाता हूँ कि हर एक पदाधिकारी तक पहुँचे और अच्छी व्यवस्था हो, पानी, नल, खाना, धर्मशाला का इस तरीके का इंतजाम हो, जो चौबीसों घंटा ये लगे कि हम कहीं पे इलाज कराने आए हैं, ज़िंदगी बचाने के लिए आए हैं, ज़िंदगी गंवाने नहीं आए हैं। धन्यवाद।
तो लतीफ़ुर रहमान साहब हैं, लतीफ़ुर रहमान साहब हैं जो अररिया से आए हैं, इनके भाई पॉजिटिव हैं, चार दिन से है ना, चार दिन से हैं, इलाज करा रहे हैं।
हाँ।
काफ़ी जो है अस्पताल से नाखुश हैं, कह रहे हैं कि इलाज क्या हो रहा है। हमारे सामने एक पेशेंट आए, शादीशुदा थे, शादीशुदा थे ना, शादीशुदा थे और वो तरफ तरफ की उसकी जान चली गई आपके सामने।
हाँ, हाँ सर, चली गई, अब मेरे सामने चली गई, मैं खुद रोते रहा, मैं खुद रोया हूँ।
तो ये स्थिति है मधेपुरा जननायक कर्पूरी ठाकुर मेडिकल कॉलेज का। हमारी इस खबर को देख रहे हैं फेसबुक पेज पे तो पेज को लाइक कीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ जो अधिकारी, जो मंत्री इस खबर को देख रहे हैं तो संबंधित जो डॉक्टर हैं मधेपुरा जननायक कर्पूरी ठाकुर मेडिकल कॉलेज को, तो आप भी थोड़ा सा रहम खाइए। इलाज कराने के लिए दूर दराज से लोग आ रहे हैं तो रहम खाइए। स्थिति बहुत नाजुक है, कोविड का समय चल रहा है, ऐसे वक्त में डॉक्टर भगवान के दूसरे रूप में काम कर रहे हैं। ये स्थिति है।